सल्मान खान के शो के व्यूवर्स ने सोशल मीडिया का इस्तमाल करके हिमांची और शेहनास की कॉंट्रूवर्सी पर एक एक कर सब कुछ साफ किया है बिनी नाम के एक शक्स ने 11 पॉइंटर्स में हिमांची और शेहनास की कॉंट्रूवर्सी को सामने रख दिया बिनी ने इसमें लिखा है नमबर वान, पहले हिमांची ने सना से उसके बीएफ का ब्रेकप करवाया, जो के हिमांची का भाई था That's why सना hated her नमबर टू, हिमांची का सौंग आया I Like It, जो की सच में बहुत बेकार था नमबर थ्री, सना को मौक इंटर्व्यू में पूछा गया की बेस्ट और फ्लॉप सौंग बताओ तो सना ने हिमांची के सौंग को फ्लॉप सौंग बोला नमबर फोर, हिमांची के फैंस ने सना को mentally torture किया 5. सना ने फैंस को मूँ तोर जवाब देने के लिए एक और वीडियो डाली जिसमें उसने हिमांशी के सौंग का और भी मजाक उडाया 6. हिमांशी ने क्रिटिसिजम सपोर्टिंग ली नहीं लिया उसकी इगो को हट हुआ तो उसने लाइव आके सना की शकल पर कमेंट किया बोला कि मुझे तेरी शकल पसंद नहीं तो मैंने कभी बोला तुझे वैसे भी कोई इंडस्ट्री में लाइक नहीं करता 7. सना ने फिर वीडियो बना के हिमांशी को शैतान बोला 8. हिमांशी ने सना के करेक्टर पर कमेंट किया MMS लीक करवाने की धमकी दी जलूस निकलवाने की धमकी दी परवरिश पर कमेंट किया बोला कि तुझे तो तेरे पैरंस ने पैदा होते ही फैक दिया था नमबर नाइन सना ने फिर काउंटर अटाक में हिमांची की मॉम के करेक्टर पे कमेंट किया और बोला कि तू भी आंटी लगती है नमबर टैन हिमांची ने अगेन सना को पुलिस की धमकी दी उसे स्लट बोला और बहुत गंदा बोला और एक सौंग निकाला उसको जवाब देने के लिए नमबर 11 सना ने भी काउंटर में सौंग निकाला वोल ये है हिमांची और शेहनाज की इस फैन के हिसाब से पूरी कॉंट्रोर्सी इस फैन ने जो भी लिखा है उसके बाद ऐसा लगता है कि शेहनाज ने हिमांची के साथ अब तक जो भी किया है वो हिमांची के एक्शन्स पर शेहनास का रियाक्शन है फाइनल काट एंटर्टेन्मेंट डेस्क